एक्सबॉक्स पागल हो गया है GTA 6 में होगा धमाका God of War Ragnarok PC announcement Marvel rival game के कैरेक्टर और game play reveal Sony Helldiver 2 का high voltage drama Hellblade 2 आ सकता है PS5 में। ये है इस वीक के मेजर हाईलाइट। चलिए अब डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले मैं स्टार्ट करते हैं माइक्रोसॉफ्ट एक्सबॉक्स से लेके। तो मैं आपको बता दूं, माइक्रोसॉफ्ट का दिमाग खराब हो गया है और वो लोगों ने अभी कुछ स्टूडियो को क्लोज किया जिसके नाम है Tango Game Work, Alpha Dog Studio और अर्केन स्टूडियो ऑस्टिन का। और यही नहीं, राउंड हाउस स्टूडियो को लोग मर्ज कर दिए जेनी मैक्स ऑनलाइन स्टूडियो के साथ। और ये जब से फिल स्पेंसर भैया ने बथेस्डा को एक्वायर किया तब से इतने सारे धमाका ये कर रहे हैं कि पूछिए ही मत। और जैसे जैसे स्टूडियो में जाते और बोलते हैं कि भाई ये स्टूडियो तो बहुत अच्छा है, मैं बहुत एक्सपेक्ट करता हूँ, वो स्टूडियो विद इन वन ईयर में क्लोज हो जाता है। अर्केन स्टूडियो जो कि रेडफॉल गेम पे काम कर रहे थे और वो लोग उसका डीएलसी लाने वाले थे, लेकिन माइक्रोसॉफ्ट ने उसे क्लोज कर दिया। और यही नहीं, हाई फाई रश गेम तो एक्सपेक्ट ही नहीं किया था कि उसका भी स्टूडियो क्लोज होने वाला है। तो टैंगो लोग इवन प्लानिंग कर रहे थे कि वो लोग हाई फाई रश का सीक्वल पिच करेंगे फिल स्पेंसर के सामने, लेकिन पिच करने से पहले ही फिल स्पेंसर ने प्लान कर लिया था कि वो लोग उस स्टूडियो को बंद कर देंगे। अब तो टैंगो स्टूडियो ने ये फोटो शेयर किया और बोला है कि और क्या चाहिए भाई, इतना चीज करने के बावजूद हमारा स्टूडियो बंद हो गया। और उससे भी बड़ा फनी चीज सुनिए, एक्सबॉक्स जब एम्प्लॉय को फायर कर दिया उसके बाद वो लोगों ने स्वैग पैकेज दिया है। क्या सच में लोगों का दिमाग घूम गया है क्या? जो फिल स्पेंसर का फॉल आउट 76 कैंप है वहां पे कोई बंदे ने जाके न्यूक्लियर ब्लास्ट कर दिया। मैं तो बोलता हूँ दो चार ब्लास्ट और कर दो उसके कैंप पे, गेम वाले कैंप पे, ना कि उनके घर पे। तो एक्सबॉक्स ने एक और चीज अनाउंसमेंट किया है कि वो लोग अपना खुद का मोबाइल गेम स्टोर जुलाई में लॉन्च करेंगे और वो लोग प्लान कर रहे हैं कि अपना first party portfolio game launch करेंगे जो कि कैंडी क्रश सागा और माइनक्राफ्ट की तरह हो सकता है। Let's see वो लोग फ्यूचर में क्या करेंगे और उनके दिमाग का सच में कोई ठिकाना नहीं कब वो लोग क्या करने वाले हैं। मुझे तो बस यही लग रहा है कि ये लोग कॉल ऑफ ड्यूटी को बस माथा पर उठा के घूमेंगे और सारे गेम को लोग क्रॉस प्लेटफॉर्म करने वाले हैं। नेक्स्ट न्यूज भी माइक्रोसॉफ्ट की तरफ से आ रही है और वो लोगों ने बोला है कि वो लोग एक्सबॉक्स गेम पास का प्राइस को इंक्रीज कर रहे हैं। और ये लोग जब जब सीओडी गेम लाते हैं तब तब ये लोग न्यूज देते हैं कि हम लोग प्राइस इंक्रीज करेंगे। और प्राइस इंक्रीज क्यों ना करे भाई, एक्टिविजन ब्लिजर्ड पे इतना सारा बिलियन डॉलर खर्च हुआ है तो कहीं से तो वसूलेंगे ना। नेक्स्ट अपडेट है Helldiver 2 से लेके। तो मैं आपको बता दूं, लास्ट वीक मैंने बोला था कि सोनी ने बोला था कि सबको पीएसएन अकाउंट चाहिए और उसके बाद जो वो हल्ला हुआ भाई, लगभग 177 कंट्री से Helldiver 2 को डिलिस्ट कर दिया गया क्योंकि उस रीजन पे पीएसएन अकाउंट नहीं थे। उसके बाद जो जो गेम खेलते हैं वो लोगों ने इतने सारे नेगेटिव रिव्यू डाले, अप्रोक्सीमेटली एक दिन में 2.5 लाख प्लस नेगेटिव रिव्यू गिरे हैं। और जैसे नेगेटिव रिव्यू गिरना स्टार्ट हुआ उसके बाद सोनी को दिमाग ठिकाने पे आया तो वो लोगों ने बोला कि भाई हमसे गलती हो गया, हम इस डिसीजन को वापस लेते हैं। जैसे ये न्यूज आया उसके बाद से फैन लोगों को काफ़ी राहत मिला है और विद इन 24 our के अंदर जितने सारे निगेटिव रिव्यू गए थे अब वो सारे रिव्यू मोस्टली पॉजिटिव होना स्टार्ट हो चुके हैं। और सोनी को थोड़ा सा दिमाग लगाना चाहिए कि ऐसा डिसीजन ना ले, वो डेफिनेटली ऑप्शनल रख सकते हैं। वो लोग ऐसा भी ऑफर दे सकते हैं कि अगर आप पीएसएन अकाउंट लिंक करते तो हम आपको एक कैप दे देंगे या कुछ गन वन दे देंगे। ऐसे क्या होता है कि यूजर में इंकरेजमेंट बढ़ेगा और इतने सारे तो नेगेटिव रिव्यू डेफिनेटली नहीं गिरेंगे। नेक्स्ट अपडेट है gta 6 से लेके। हाँ भाई, मैं काफी टाइम से gta 6 का न्यूज़ नहीं दे रहा हूँ, लेकिन हाँ भाई अब देना पड़ेगा क्योंकि 16 मई दूर नहीं है। एक्चुअली 16 मई को जो टेक टू है उनके जो पेरेंट कंपनी उनका एक मीटिंग होने वाला है और ऐसे बहुत सारे र्यूमर है कि बहुत सारे धमाका होंगे। और धमाके से बात यह है कि दो दिन पहले कुछ फैन ने नोटिस किया कि जो gta 6 का वेब पेज है वहाँ पे चार स्क्रीन आने वाले हैं जो कि इमेज ब्लैंक थे वहाँ पे, और सब प्रेडिक्ट कर लिए कि वहाँ पे gta 6 का इमेज आएगा। और रॉक स्टार स्टूडियो ने क्या गेम खेला भाई। उसके बाद वो लोगों ने चार इमेज को ट्विटर में पोस्ट किया और उसके बाद फैन लोग बोल रहे हैं कि ऐसे कौन ट्रोल करता है हमें। gta 6 की तरफ से और भी सारे र्यूमर आ रहे हैं कि इस बार मल्टीपल स्पोर्ट्स को इंक्लूड किया जाएगा, जैसे कि फुटबॉल, बास्केटबॉल। और अगर आपने ट्रेलर देखा है तो वहाँ पे एक स्टेडियम का इमेज है। इसके अलावा और भी सारे गेम के नाम आ रहे हैं जैसे कि बॉलिंग, रेसलिंग या जिम हो सकता है, मड क्लब होगा, स्ट्रिप क्लब होंगे, फिशिंग हो सकता है, शूटिंग रेंज, गोल्फ और बहुत कुछ। और ये भी र्यूमर आ रहे हैं कि इस मंथ या नेक्स्ट मंथ तक एक ट्रेलर ड्रॉप हो सकता है। हाँ भाई, एक ट्रेलर तो आप लोग दे दो यार, 6 मंथ होने वाले हैं। एसासिन क्रीड ग्रेड का गेम प्ले रिवील हो सकता है यूबीसॉफ्ट फॉरवर्ड में। यूबीसॉफ्ट फॉरवर्ड ये जून 10 को होगा और उस दिन बहुत सारे धमाका होने वाले हैं। God of War RAGNAROK की तरफ से एक बहुत ही बड़ा न्यूज आ रहा है। ये न्यूज डायरेक्टली बिल बिल कुन ने रिवील किया है और उन्होंने दावा किया है कि इसी महीने आपको God of War RAGNAROK का पीसी अनाउंसमेंट हो सकता है। और ये न्यूज अगर सच है तो भाई फैन लोगों के लिए बहुत ही बड़ा गुड न्यूज है। रेजिडेंट इविल के बारे में एक न्यूज पता चला है जो कि उनके को क्रिएटर है शिंजी मिकामी, उन्होंने कंफर्म किया है कि एडा वोंग और लियोन केनेडी ये ऑलरेडी मैरिड हो चुके हैं और ये हुआ है रेजिडेंट इविल 6 के बाद। वहां पे वो लोगों ने गुपचुप तरीके से शादी किया है। भाई उसका फोटो दिखा दो आप लोग। नेक्स्ट अपडेट है रेजिडेंट इविल 9 की तरफ से और ऐसे र्यूमर आ रहे हैं कि इसका लोकेशन कंफर्म हो चुका है और इसका लोकेशन होगा एक आइलैंड और ये जो आइलैंड है वो होंगे साउथ ईस्ट एशिया सी, जो कि टोटली इंस्पायर है सिंगापुर से। और इसके अलावा वहां पे एक फिक्शनल रूरल टाउन भी होगा। तो घोस्ट ऑफ सुशीमा की तरफ से न्यूज आ रहा है कि जो उसका गेम पीसी में आने वाला है उसके लिए आपको प्ले स्टेशन नेटवर्क अकाउंट होना चाहिए। लेकिन उसमें गुड न्यूज ये है कि सिंगल प्लेयर के लिए कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन हाँ अगर आप मल्टीप्लेयर मोड में खेलोगे तो डेफिनेटली आपको पीएसएन अकाउंट चाहिए। तो मैं आपको बता दूं अराउंड वो लोग ने 4 साल काम किया, उसके बाद वो लोग 16 मई को फाइनली लॉन्च कर रहे हैं। और जो पीएसएन अकाउंट को लेके Helldiver 2 में पंगा हुआ है, I hope ऐसा चीज यहाँ पे ना हो। लॉर्ड ऑफ द फॉलन और स्नीपर घोस्ट वॉरियर ये डायरेक्टली आपको एक्सबॉक्स गेम पास पे आ सकता है क्योंकि सीआई गेम्स ने कंफर्म किया है कि वो लोगों ने एक डील साइन किया है माइक्रोसॉफ्ट के साथ। द विचर 3 रेड किट एक एक्सटेंसिव मोड एडिटर ये आपको डायरेक्टली रिलीज होगा 21 मई 2024 को।
और ये सबके लिए अवेलेबल होगा जो the Witcher three Wild Hunt PC में परचेज किए हुए हैं। मोर्टल कॉम्बैट वन की तरफ से वीडियो आया, इस वीडियो में आप देख सकते हैं कि होमलैंडर भाई फाइट कर रहे हैं और ये लोग होमलैंडर को बहुत ही अच्छे टाइम पे लाए हैं, जबकि द बॉयज का सीजन फोर आने वाला है। ऐसे रूमर कंफर्म हो रहे हैं कि PlayStation Showcase ये नेक्स्ट वीक हो सकता है और ये हिंट दिए हमारे डीजे एकेडमिक्स ने। PS5 Pro की तरफ से फिर से एक न्यूज आया कि उसका डिटेल्स रिवील हो गया है और अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं कि इसमें क्या क्या मिलने वाला है और इसका डेवलपमेंट किट देख सकते हैं। और भी ये मैं दावा नहीं कर सकता हूँ कि PS5 का है कि PS5 Pro का है, लेकिन हाँ ये डेवलपमेंट किट तो भाई PS5 से बेहतर मेरे को लग रहा है। लास्ट वीक मैंने आपको बोला था कि रेमेडी एंटरटेनमेंट क्या क्या प्रोजेक्ट लाने वाला है, तो मैं आपको बता दूं जो उनका प्रोजेक्ट कोड नेम था कैस्ट्रियल, इस गेम को वो लोगों ने कैंसिल कर दिया है और ये गेम एक कंसेप्ट स्टेज पे था और ये गेम कोऑपरेटिव मल्टीप्लेयर गेम होने वाला था, लेकिन टेंसेंट एंड रेमेडी ने मिलकर इस कोऑप मल्टीप्लेयर गेम को कैंसिल कर दिया है। टर्मिनेटर सर्वाइवर की तरफ से अपडेट आ रहा है कि इसका गेम कैसा हो सकता है। इसके बारे में बोला जा रहा है कि ये सिंगल प्लेयर FPS होगा जिसमें ऑफलाइन मोड भी होगा। इसके अलावा फोर प्लेयर कोऑप मल्टीप्लेयर मिल सकते हैं। ये पूरी तरह से अनरियल इंजन फाइव पे डेवलप किया जाएगा और इसमें आपको बहुत सारे हंट करने का मौका मिलेगा और इसमें आप बहुत कुछ कस्टमाइज और अपग्रेड कर सकते हैं और ये गेम आपको 24 अक्टूबर 2024 को मिल सकता है। फ्री गेम अलर्ट, इस बार इपिक गेम स्टोर पे आपको फिर से दो गेम मिल रहे हैं और उस गेम के नाम है सर्कस इलेक्ट्रिक और फायर स्टोन। और फायर स्टोन में आपको कुछ एडिशनल भी चीज़ मिल सकते हैं। ये अभी अवेलेबल है और ये 16 मई तक अवेलेबल है, आप जाके इसे एंजॉय कर लीजिए। और हाँ, नेक्स्ट गेम इसका मिस्ट्री गेम होने वाला है। डेस्टिनी 2 की तरफ से बहुत ही बड़ा गुड न्यूज आ रहा है और आप अभी से लेके जून थ्री तक थ्री मेजर एक्सपेंशन को फ्री में एंजॉय कर सकते हैं और जो उसका एक्सपेंशन है वो है the Witch Queen, Beyond Light और शैडो कीप। ये एट मई से अवेलेबल हो चुका है और आप जून थ्री तक एंजॉय कर सकते हैं क्योंकि जून फोर को वो लोग का द फाइनल शेप आने वाला है। तो देरी क्यों कर रहे हो, जल्दी से जाकर आप स्टीम के थ्रू भी डाउनलोड कर सकते हो। तो नेक्स्ट अपडेट है स्टीलर ब्लेड की तरफ से और ये लोगों ने प्लेयर चॉइस पोल अप्रैल का अवार्ड जीत चुके हैं और ये गेम तो गेम ऑफ द ईयर का भी एक स्ट्रॉन्गेस्ट कंटेंडर साबित हो रहा है। तो नेक्स्ट अपडेट है जो मार्वल राइवल का नया गेम आने वाला उसकी तरफ से और ऐसे दावा किए जा रहे हैं कि उसका जो कैरेक्टर और गेम प्ले पूरी तरह से रिवील हो चुका है और ये रिवील हुआ पूरा अल्फा डेटा का जो भी टेस्टिंग हुआ था उसके दौरान। तो हमें पहले पता चला था कि इसमें 20 कैरेक्टर अनाउंस हुए थे लेकिन बाकी 19 कैरेक्टर अनाउंस नहीं हुए थे। लेकिन अभी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं इस पर बहुत सारे कैरेक्टर आ रहे हैं और कितने सारे कैरेक्टर का तो आपने नाम सुना ही नहीं होगा। और इसका जो गेम प्ले रिवील हुआ उसमें आप देख सकते हैं कि किसके पास क्या क्या पावर है, मतलब कि Hulk, Doctor Strange, Captain America सबके पास जो जो पावर है ये आप देख सकते हैं। एक्सबॉक्स गेम पास पे इस बार सेनुआ सागा हेल ब्लेड 2 जो कि 21 मई से अवेलेबल हो जाएगा। इजी एक्सबॉक्स सीरीज एक्सेस, पीसी और क्लाउड गेम पे अवेलेबल हो जाएगा। नेक्स्ट अपडेट हेल ब्लेड 2 की तरफ से ही आ रहा है और ऐसे र्यूमर आ रहे हैं कि माइक्रोसॉफ्ट प्लान कर रहा है कि हेल ब्लेड 2 को वो लोग PS5 पे लॉन्च करेंगे। सी ऑफ थीव्स आया था PS5 पे, ये काफ़ी बड़ा हिट साबित हुआ है, तो डेफिनेटली वो लोग प्लान कर सकते हैं। तो नेक्स्ट अपडेट आ रहा है टॉम रेडर गेम की तरफ से और उसके बारे में बोला जा रहा है कि ये एक पूरी तरह से फुल्ली ओपन वर्ल्ड गेम होगा जो कि इंडिया में सेट करेगा और इसे अनरियल इंजन 5 पे डेवलप किया जा रहा है और इसमें बहुत सारे सिनेरियो को इंक्लूड किया जाएगा, जैसे free use of motorcycle, parachute, Lara Croft का जो ट्रांसवर्सल मेथड है और बहुत कुछ आने वाला है। इसके अलावा नॉन लीथल कॉम्बैट ऑप्शन भी मिलने वाले हैं और बहुत कुछ जैसे इसके बारे में कंफर्म होता है मैं आपको बताता हूँ। नेक्स्ट अपडेट है गेमर लोगों का अपडेट। तो इस बार क्या अनाउंसमेंट हुआ है, जनरली हम लोग कोई भी गेम को अगर खेलने जाते हैं तो हम लोग क्या करते हैं, पोस्ट करते हैं या फोटो डालते हैं, लेकिन काई सिनेट ने भाई ये तबाही मचा दी। इन्होंने डायरेक्टली एल्डन रिंग गेम के लिए एक वीडियो ही बना दिया और इनका जो वीडियो अनाउंसमेंट है बहुत ही धमाकेदार है। ऐसा लग रहा है कि वो एक गेम ही लॉन्च ना कर दे। तो हम मूव करते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट जिसका नाम है खबरें फटाफट। फाइनल फैंटेसी 14 के सर्वर पे एक DDoS अटैक हुआ है। निंटेंडो डायरेक्ट कंफर्म ये जून 2024 में आ रहा है। प्लेस्टेशन प्लस और एक्सबॉक्स गेम पास बिल्कुल ग्रो नहीं कर रहे, वो लोग मिलके अराउंड लास्ट ईयर में मात्र 1% ग्रो किए हैं। ड्रैगन एज रेड वुल्फ ये आपको मार्च 2025 में लॉन्च हो जाएगा। तो आज के लिए बस यहीं तक, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीक। बाय, अलविदा।